नमस्कार, आज का मुद्दा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ललित और हमारा आज का मुद्दा है बदला बदला। जी हां, चुनाव के ठीक पहले छत्तीसगढ़ में आईटी रेड के बाद एक बार फिर से सियासत में जमकर उफान है। प्रदेश कांग्रेस के कद्दावर नेता और पूर्व मंत्री अमरजीत भगत के ठिकानों पर इनकम टैक्स की टीम ने बुधवार दिन भर कार्रवाई की है। Madhya Pradesh और छत्तीसगढ़ के आईटी विभाग के लगभग डेढ़ सौ कर्मचारी अलग-अलग जगहों पर कार्रवाई करते रहे। कार्रवाई के बाद प्रदेश की सियासत में एक बार फिर से इस छापामार कार्रवाई पर रार शुरू हो चुकी है। इस रेड में कई बातें पहली बार देखने को मिली है। आखिर क्यों बदलापुर की सियासत का गढ़ बनता जा रहा है छत्तीसगढ़, ये एक बड़ा सवाल है और आज इसी बदलापुर की सियासत पर चर्चा करने वाले और हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, चलिए सबसे पहले उनसे आपका परिचय करवा दें। नवीन मार्कंडे जी हमारे साथ जुड़ गए हैं, बीजेपी के पूर्व विधायक हैं। नवीन जी, आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं बंसल न्यूज पर। और इसी के साथ हमारे साथ धनंजय सिंह ठाकुर हैं, प्रवक्ता कांग्रेस के हमेशा की तरह। धनंजय जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। हमारे साथ जुड़ गए हैं उचित शर्मा जी, वरिष्ठ पत्रकार हैं। उचित जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत करते हैं और मैं शुरुआत आप ही से करना चाहूंगा। उचित जी, किस तरह की सियासत को आप देख रहे हैं इस वक्त, क्योंकि हमने देखा कि सरकारें बदलती है, पुरानी सरकारों के खिलाफ कार्रवाई भी होती रही है, लेकिन लगातार हम देखते हैं कि विपक्ष आरोप लगाता है कि हमारे खिलाफ साजिश हो रही है, लेकिन सरकार यही कहती है कि तो प्रक्रिया है, इसी प्रक्रिया के तरह काम चल रहा है। क्या कुछ कहेंगे सर?
देखिए, जब सत्ता में परिवर्तन ललित हुआ तो ये होना लाजिमी था। जिस तरीके से पुराने करप्शन को लेके, जिस तरीके से बातें और जिस तरीके से घोटालों को लेके भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आई थी और लगातार एक माहौल और परसेप्शन बना के भारतीय जनता पार्टी इस चुनाव में जीत, एक बम्पर जीत के साथ आई है, तो जाहिर है और संभव भी था कि ये होना लाजिमी है, कोई नई चीज़ें नहीं है। वैसे भी ईडी, आईटी ये दो साल से लगातार छत्तीसगढ़ में उन्होंने अपना मुकाम बनाया हुआ है, वहाँ पे काफ़ी वो काम कर रहे हैं और मैं कहूँगा कि बहुत हद तक ये सही भी है, क्योंकि जिस तरीके से करप्शन का गढ़ बना हुआ था, नो डाउट उसमें तो कोई कमी हुई नहीं थी। जाहिर सी बात है कि जितने लोगों पे वो एक्शन कर रहे हैं, ले रहे हैं, जांच कर रहे हैं, वो कोई ईमानदारी तो है नहीं। जितने भी आईएएस, जितने ऑफिसर और जिनके ऊपर लांछन लगे हैं, जितने जेल में हैं, तो ईमानदारी से हुए नहीं। अभी जो चार चार एफ आई आर उन्होंने ईओडब्ल्यू को ट्रांसफ़र की, चाहे वो कोल को लेके हो, आबकारी आबकारी को लेके हो, डीएमएफ को लेके हो, ये जो एफ आई आर उन्होंने ईओडब्ल्यू को सौंपी है, तो अपना जांच का दायरा बना रहे थे।
जी। हम्म।
और भारतीय जनता पार्टी की घोषणाओं में एक घोषणा ये भी थी कि हम एक जांच आयोग बनाएंगे और जांच आयोग के अनुसार काम होगा और हमारा हम इसका भी उन्होंने प्रण लिया था, उनके मैनिफेस्टो में इसका उल्लेख भी है।
हम्म
तो अभी जो हो रहा है वो केंद्रीय नेतृत्व में हो रहा है या स्टेट नेतृत्व में हो रहा है, लेकिन ये बहुत लाजमी था और एक्सपेक्टेड था।
हम्म
कोई सरप्राइज इसमें ललित है नहीं कि इस तरीके के जो हुए हैं। अभी कुछ और होने के हैं। मैं कहूँ कि अभी थोड़ी सी पीएससी को लेकर सबसे पहले उन्होंने सीबीआई को सौंपा, उसके बाद ईओडब्ल्यू के केस रहे।
नहीं तो आपको क्या लग रहा है सर, ये ये कार्रवाई सही है या फिर ये राजनीति से प्रेरित है?
देखिए, फिलहाल तो मैं कहूँगा कि उन्होंने अपने वादे को पूरा किया। दूसरी चीज़ कि लोकसभा तक एक माहौल और परसेप्शन बनाएंगे कि वो भ्रष्ट सरकार है और भ्रष्ट सरकार थी, भ्रष्ट सरकार के लोग थे और लोकसभा में इसका परसेप्शन बना के इसका एडवांटेज उठाया जाएगा।
हम्म हम्म जी
लेकिन देखिए कि ये लॉजिकल एंड में ललित जा पाता है कि नहीं जा पाता, क्योंकि ये सब मुद्दे जो हैं वो लगभग चार साल वाले मुद्दे हैं।
हम्म चल जी बिल्कुल सही कहा।
आपको चार महीने में इसका सॉल्यूशन नहीं दिखेगा, ना सरकारें चाहती है कि चार महीने में इसका सॉल्यूशन निकले।
जी
वो जब चाहे किसी के नट बोल्ट टाइट कर दे, जब चाहे किसी का ढीला कर दे, तो अपने हाथ में रख के कुछ जांच पड़ताल करके फिर ये सीबीआई को उसको सौंप सकते हैं सभी केसेस को।
बिल्कुल, सियासत से जुड़ी हुई बिल्कुल आपने नब्ज पकड़ी और खास बात आपने कही है कि जब चाहे जब टाइट किया जा सकता है, जब चाहे ढील दी जा सकती है।
देखिए ऐसा।
इस पर चर्चा करेंगे, हमारे साथ पॉलिटिकल मेहमान हैं, उनसे उनका रुख करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे नवीन मार्कंडे जी से, बीजेपी के पूर्व विधायक है। नवीन जी, क्या ये एक सामान्य प्रक्रिया है, लेकिन टाइमिंग पर सवाल उठ रहे हैं। सरकार बनती है, आपने शुरू शुरू कर दिया सरकारी एजेंसियों का इस्तेमाल, ये कांग्रेस आरोप लगा रही है आप पर।
देखिए ललित जी, ये आ, किसी के बदला के राजनीति कर रहे हैं या सरकार बनते ही कार्रवाई हुई है, ऐसा नहीं है।
हम्म
जब हमारी सरकार नहीं थी और ये पाँच साल करप्शन करप्शन जो चल रहा था कांग्रेस की सरकार में, उस समय भी I T O W इसका आ, जो है केंद्रीय एजेंसी आ, इसका भी हुआ है। दूसरा तरफ देखें तो कांग्रेस जैसे ही सत्ता में आई और सीबीआई को इसने बैन भी कर दिया था।
हम्म
तो आखिर ये दिखाता क्या है कि आप शासकीय एजेंसियों को आप बैन कर दे रहे हैं और आप खुले मैदान पर जितना भ्रष्टाचार लूटना है उतना लूट सकते हैं। ऐसे ही आपने अपनी मानसिकता बना लिया था और पूरा पाँच साल यही सोचकर आपने काम किया। अब रही बात है कि जब आपके आईटी और अन्य एजेंसी जब आपके ऊपर कार्रवाई कर रहा है तो आप केवल अपनी गलतियों को छुपाने के लिए ब्लेम करना शुरू कर दिए कि भाई राजनीति से प्रेरित है, राजनीति से प्रेरित है, जबकि बहुत सारे सबूत भी मिले हैं और जेल में भी हैं।
नहीं, वो तो ये भी कह रहे हैं आप डराने के लिए कर रहे हो, न्याय यात्रा न्याय यात्रा निकल रही है, उसमें साजिश के तहत रुकावट डालने के लिए कर रहे हो आप, कांग्रेस ये आरोप लगा रही है।
नहीं नहीं, न्याय यात्रा से इसका कोई लेना, न्याय यात्रा से इसका कोई लेना देना नहीं है। जो अपराधी है, जिसने गलत किया है, जांच के दायरे में आया है और उस पर उस तरह से शिकंजा कस रहे हैं।
हम्म
क्या ऐसे अपराधियों को, आर्थिक अपराधियों को और इस तरह से जनता को लूटने वाले लोगों के ऊपर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए क्या?
तो आपको लगता है सही प्रक्रिया है, सही प्रक्रिया ये होनी चाहिए थी।
होनी चाहिए। तो हम कोई गलत थोड़ी ना कर रहे हैं।
जी।
और जो इसको डरने की भी जरूरत नहीं है। अगर आपके ऊपर कोई आ, कोई मतलब आपने कुछ गलत नहीं किया है तो फिर आपको कोई डरने की भी जरूरत नहीं है।
हम्म, ठीक,
आप जांच के लिए तैयार रहिए।
चलिए पूछ लेते हैं। जी धनंजय जी, जब कोई गलती नहीं की है तो डरना क्यों, करने दीजिए जांच। जितनी जांच होती है उससे तो आप निकल कर बाहर ही आएंगे, क्योंकि सबूत कुछ नहीं मिलेंगे। आप कह रहे हैं कि ऐसा कुछ नहीं किया, साजिशन फंसा रहे हैं, तो जब आपने कुछ किया नहीं तो डरने की जरूरत नहीं।
देखिए ललित जी, माफ कीजिएगा अगर इस सवाल का मैं जवाब आपको आपको उदाहरण देते करूंगा तो नाराज मत होइएगा।
चलिए, बिल्कुल बिल्कुल।
आपने कहा कि डरने की जरूरत नहीं है।
हम्म
अगर ललित जी आपके घर भोपाल से तो पुलिस पहुंच जाए ना, बिना कारण के आपको कोई भी ब्लेम करे, कोई क्लेम करे ना, तो आप भी, क्योंकि उससे क्या होगा मालूम है आपको, आप जहां रहते हैं वो आपके रिश्तेदारी में आपका चरित्र खराब होगा।
हम्म
पुलिस क्यों आया, किस किस लिए आया, इससे कोई मतलब नहीं है।
हम्म
ये कानूनी चीज, ये, ये छापा को वैसे समझिएगा, हम सब एक आम नागरिक लोग हैं।
नहीं तो नेताओं के खिलाफ तो आरोप प्रत्यारोप चलते रहते हैं ना सर। आपने भी बीजेपी कई नेताओं के खिलाफ आरोप लगाए।
सुनिए ना, वही तो कह रहा मैं, आपने सवाल पूछना डरने के बाद मैं इसलिए पहले क्षमा मांगते हुए इसको उदाहरण दिया आपको मैं कि भारतीय जनता पार्टी आखिर में ऐसा क्यों करती है।
जी नहीं नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, वो आप आपका उदाहरण सही है अपनी जगह। मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि आरोप तो बीजेपी पर आप भी लगाते रहे ना सर।
ठीक है, सुनिए ना, अब मैं पूरा जवाब देता हूं।
जी चलिए।
पूरे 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 चीजों को अगर आप देखते हैं तो ललित जी, पूरे चीजों को आप देखते हैं ना, तब आरएसएस के उस इंटरनल सर्वे की ओर आपको ध्यान देना होगा जिसमें कहा गया है कि नरेंद्र मोदी जी के चेहरे के दम पर चुनाव जीतना नामुमकिन है।
हम्म हम्म हम्म
ये उनके एक जो संस्था से पत्रिका निकलता है उसमें भी प्रमुख खबर था कि नरेंद्र मोदी का चेहरे के दम पर चुनाव 2024 का नहीं जीता जा सकता।
हम्म चलिए, मैं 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 आपको रोकना चाहूंगा, मैं मैं धनंजय जी मैं आपको रोकना चाहूंगा, मैं आपके पास आऊंगा।
अब उसके बाद
इस वक्त हम रायपुर का रुख करने वाले हैं क्योंकि डिप्टी सीएम अरुण साव कुछ कह रहे हैं। आइए पहले वो सुन लेते हैं, फिर अपने डिबेट की ओर जाएंगे।
पारिश्रमिक चार हजार मानक बोरा से बढ़ाकर रुपये प्रति मानक बोरा प्रदान किए जाने का निर्णय लिया है। साथ ही।
तो चलिए आपको बता दें, साय कैबिनेट की एक महत्वपूर्ण बैठक चल रही थी। बैठक में बड़ी बड़ी बातें और मोदी की गारंटी पर भी विचार विमर्श किया जा रहा है, उस पर हम बात करेंगे, चर्चा करेंगे। लेकिन एक बार फिर से हम डिबेट की तरफ रुख करते हैं और डिबेट में धनंजय सिंह ठाकुर कह रहे थे लगातार, सर आप कह रहे थे कि किस तरह से अगर अगर इस तरह आरोप लगाए जाते तो उसका प्रत्युत्तर क्या दिया जाना चाहिए। कांग्रेस पर यह आरोप है, कांग्रेस के खिलाफ यह जांच बिठाई जा रही है, आप इसको साजिश करार दे रहे हैं, तो क्या कारण है?
जी सर, धनंजय जी, आवाज आ रही?
देखिए ललित जी, मैं देखिए ललित जी, इस पूरे घटनाक्रम को आप समझिएगा।
जी ठीक सर।
आरएसएस का एक इंटरनल सर्वे होता है, आरएसएस के संस्थान द्वारा एक खबर जो निकलती जाए पुस्तक पत्रिकाओं में, उसमें खबर बनती है कि नरेंद्र मोदी के चेहरे पर 2024 का चुनाव नहीं जीता जा सकता।
हम्म। ठीक।
और इस खबर के बाद जो हड़कंप मचता है, स्वाभाविक सी बात है, नरेंद्र मोदी जी आज देश के प्रधानमंत्री हैं और उसके चेहरे पर उसके पितृ संगठन अगर उंगली उठाए तो अपने आप को बचाने के लिए नरेंद्र मोदी जी की सरकार के पास एक ही रास्ता बचता है कि विपक्षी नेता, चाहे वो आप पार्टी का हो, चाहे टीएमसी का हो, चाहे कांग्रेस का हो, या अन्य विपक्षी दल जो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जनता की आवाज उठाते हैं, उनका चरित्र हनन करना, जनता के बीच में से चरित्र को धूमिल करना। पूरे सीनियर समझिएगा, लोकसभा चुनाव के पहले छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव हुआ, उस दौरान भी सीबीआई, आईटी, ईडी जैसी संस्थाएं छत्तीसगढ़ आती है, झूठे आरोप लगाकर कांग्रेस सरकार के छवि को डैमेज करने काम करती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं तो बोलता हूं ना, कोल स्कैम की बात जब ईडी करती है तो ईडी के अधिकारी क्या केंद्रीय कोयला मंत्री से इस घोटाले के संदर्भ में पूछताछ किए हैं?
हम्म। हम्म।
क्योंकि कोल मंत्रालय केंद्र सरकार के अधीन है, जहां से कोल खनन होता है, क्या उस अधिकारियों से पूछताछ किए हैं?
ठीक। हम्म।
क्या कोल से संबंधित किसी में के रकम जब्त किए हैं? सिर्फ छवि धूमिल करना है कि फला व्यक्ति ने कोल में स्कैम किया।
हम्म। हम्म।
देखो आज हम चर्चा कर रहे हैं ना, आज अमरजीत भगत जी के यहाँ छापा पड़ा हुआ है, आज वो चर्चा का विषय बना हुआ है।
हम्म। हम्म।
कल अखबारों की सुर्खियां रहेगी कि कांग्रेस सरकार के पूर्व मंत्री के यहाँ छापा पड़ा, छापा में क्या मिला इससे कोई लेना देना नहीं है, छापे का परिणाम क्या आएगा इससे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन जनता के बीच में छवि डैमेज करने का काम भारतीय जनता पार्टी केंद्र सरकार कर रही है।
हम्म। हम्म। नहीं तो सर एक बात बताइए, एक बात बताइए सर, देखिए मैं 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 सर एक सवाल पूछना चाह रहा हूं, आप ही से पूछ रहा हूं सर।
मैं तो कहता हूं ना, आप सुनिए ना, एक सेकंड लीजिएगा, आप
देखिए आप, आपकी सरकार रहती तो आप भी बीजेपी नेताओं के खिलाफ कार्रवाई करते हैं, अमित शाह हो चाहे प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ तो बहुत सारी चीजें बोली गई है, छवि तो सबकी खराब होती है। राजनीतिक मामलों में नेता जो है वो जनता के बीच में जाते हैं। सर मुझे एक बात बताइए, एक सिंपल सा सवाल है कि अगर आप जनता के बीच में जाएंगे और बताएंगे कि देखिए छापा पड़ा, कुछ नहीं मिला, हमारी छवि खराब करने की कोशिश की, तो जनता समझेगी आपकी बात?
कब समझेगी?
हम्म।
कब? जब ईडी, ईडी, सीबीआई, आईटी जैसी संस्थाएं स्वतंत्र होकर अपना मूल काम करे और समय में उन चीजों को सामने लाए।
हम्म। हम्म।
लेकिन यहाँ तो ईडी जो है तोता मैना की तरह हो गई है भारतीय जनता पार्टी केंद्र सरकार के लिए।
हम्म।
सीबीआई जो है उनका भारतीय जनता पार्टी के चौकीदार की भूमिका में है, और आईटी तो ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के एक आईटी सेल जो होती भाजपा की ना, उस तरह काम कर रही है।
हम्म। ठीक सर, ठीक ठीक ठीक
ईमानदारी से काम करते तो मैं तो कहता हूं ना, ईडी को तो शिकायत दिया गया था कि छत्तीसगढ़ में चिटफंड से जो मनी लॉन्ड्रिंग हुआ भाजपा सरकार में, उसकी जांच की जाए।
जी। हम्म।
छत्तीसगढ़ में ईडी को शिकायत दिया गया था कि भाजपा सरकार में जो छत्तीस हजार करोड़ का चावल घोटाला हुआ उसकी जांच की जाए, जल की जमीन की जांच किया।
ठीक ठीक, मैं पूछ लेता हूं नवीन जी, नवीन जी, ऐसे आरोप जो बीजेपी के खिलाफ लगे उन पे, उनके खिलाफ पहले आप जांच क्यों नहीं करते?
क्यों नहीं करते भाई, ये क्यों नहीं करती ईडी जांच?
कांग्रेस कह रही है कि आप कांग्रेस के नेताओं के खिलाफ पहले जांच कर रहे हैं, बीजेपी के नेताओं के खिलाफ जांच कीजिए जो आरोप उन्होंने लगाए थे पहले।
को पता है ये भ्रष्टाचार जो भाजपा सरकार में हुआ था उसका पैसा दिल्ली तक गया था, उसके कई केंद्रीय सहभागी थे।
ठीक है सर, मैंने पूछ लिया। जी जी नवीन जी बताएंगे। नवीन जी।
देखिए ललित जी, मुझे तो बड़ी हंसी आती है, कांग्रेस के आ, प्रवक्ता साहब हैं और उनकी सरकार भी रही है।
हम्म हम्म
देखिए, कई इन लोगों ने एसआईटी की गठन किए, कई जांच किए, ईडब्ल्यू से भी इन लोगों ने ईओडब्ल्यू से भी जांच कराए, लेकिन पांच साल बीतने के बाद भी एक का भी कोई चालान प्रस्तुत इन लोग नहीं कर पाए।
हम्म
अब ऊपर से आज भी वो झूठे बातों को, झूठे कहानी को आज भी गढ़ रहे हैं। दूसरे तरफ अगर देखते हैं कि ये जो सारी चीजें जो हो रही है उसमें कितने लोग जेल में हैं, कितने लोग बेल में हैं। जैसे ही इनकी जब आ, कोल माइंस के आ, मामले पर जब कर्नाटक में भी जब इनके ऊपर जो एफआईआर हुआ था, तो जब कर्नाटक में कांग्रेस की सरकार आई तो क्यों उसको इन लोगों ने निरस्त कर लिए, सरकार ने वापस ले लिए वहां के।
हम्म
तो जांच कराना नहीं चाहते, गलत चीज की ये जांच नहीं कराना चाहते, अपराधियों को संरक्षण देना चाहते हैं, उसको बचाना चाहते हैं।
नहीं, वो कह रहे हैं ना कि आप छवि छवि धूमिल कर रहे हैं। अब वो कह रहे हैं छवि धूमिल कर रहे हैं।
अभी अमरजीत जी के यहाँ छापा पड़ा है, अमरजीत जी के यहाँ घोटाले का मामला पहले भी है, आ, जमीन को वहां के आदिवासी भाइयों के जमीन के मामला भी इनके यहाँ आया था।
नहीं, कोई आरोप है, आप केवल आरोप लगा रहे हैं।
तो क्या ऐसे लोगों के ऊपर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए क्या?
नहीं तो क्या सबूत मिला है सर आपको?
अगर वो अपराधी है तो अपराधी के ऊपर कार्रवाई हो रहा है।
जी
इससे
भाई ये अपराधी तय
नहीं तो
इससे जो है
करेंगे क्या
अपराधी तो आप तब कहेंगे
इन लोगों
जज का फैसला भाजपा
ना जब सब, सबूत
को इन
प्रवक्ता
मिला हो।
लोगों को डर लग रहा है
करेगा? बिना आरोप के अपराधी बता
ठीक,
और गलत
दिया, क्या
नहीं नहीं नहीं,
काम करने के
भाजपा के लोग तय
देखिए
गलत काम करने के
करेंगे अपराधी कौन है?
देखिए
क्या न्यायालय बंद हो गया है?
लिए क्यों नहीं डरे?
नवीन जी, जब तक
क्यों जनता के लूटने
ये कौन होते हैं
अपराध
के लिए नहीं
अपराधी
सिद्ध नहीं हो
डरे?
बोलने वाले किसी को?
क्यों जनता को
अपराधी तो नहीं हुए वो।
ये कौन होते हैं
वो उनके
अभी तो आप जांच करवा रहे
किसी को अपराधी बोलने
अधिकार को लूटने के
हैं, जांच में बिंदु
वाले?
लिए नहीं, क्यों कानून
क्यों बोलते हैं
में बहुत सारी चीजें सामने आएंगी,
को आड़े हाथ
अपराधी किसी को?
तब आप कह पाएंगे अपराधी।
लेने के लिए नहीं डरे? तो आप जब कर्म करते हो तो आपको डर नहीं लगता, जब कार्रवाई होती है तब आपको डर लगता है।
क्या ऐसे कुछ मिला है अपराधी बोल देंगे? मैं किस चैनल में बोलूं क्या भाजपा प्रवक्ता अपराधी अच्छा लगेगा?
ये कौन सी नियम नीति है आपका?
कैसे आपने किसी का अपराधी बोल दिया? क्या आप न्यायालय है?
अगर अगर हम जज अगर हम जज नहीं है तो शासकीय एजेंसी आपके ऊपर कार्रवाई कर रहा है, वो जांच कर रहा है।
क्या आप जज हैं? आपका क्या अपराध सिद्ध हो गया? आपने अपराधी कैसे बोल दिया? आपने अपराधी कैसे बोल दिया? आप क्या जज हो गए? क्या कोर्ट का चीफ ताला लग गया है?
जांच क्यों करने नहीं दे रहे हो?
अपराध क्या कर दिया आपने? अपराधी बोल दिया।
क्यों आपने सीबीआई को बंद किए थे?
सोच लीजिए, मैंने कहा ना चरित्र हनन, ऐसे ही भाजपा
क्यों मना किए थे सीबीआई को? आप चोरी
चलिए ठीक है, मैं
के लोग चरित्र हनन
करने के लिए बना किए थे
एक एक करके एक एक
करते हैं।
क्या?
करके एक एक करके धनंजय जी, आपकी बात मैंने उन तक पहुंचा दी कि अपराधी तब तक नहीं जब तक सिद्ध नहीं होता। आप आरोप लगा रहे हैं और जांच कर रहे हैं, अब जांच में चीजें निकलेंगी तब तो आप बोलोगे अपराधी तो नहीं कह सकते उनको, वो पूर्व मंत्री हैं। फिलहाल ये कह रहे हैं कि लगातार बात ये हो रही थी कि उनकी छवि धूमिल करने का प्रयास है, ये कांग्रेस आरोप लगा रही है। और कांग्रेस का सबसे बड़ा आरोप यह है कि जो जो आरोप उन्होंने बीजेपी नेताओं के खिलाफ लगाए हैं, क्या उनके खिलाफ आप जांच करने का जांच करने की हिम्मत दिखा सकेंगे? पहले इस आरोप का जवाब दीजिए, फिर मैं आपकी बात कांग्रेस से पूछूंगा।
जी जी नवीन जी,
देखिए देखिए जो जांच हो रहा है, जांच हो रहा है, उसका रिपोर्ट भी आएगा, उसका चालान भी प्रस्तुत होगा।
हम्म, ठीक। ठीक,
जैसे कई मामले पर, चाहे रेत के मामले पर हो, चाहे कोयले के मामले पर हो, चाहे आ, जो खाद्य विभाग के मामले पर कई जो घटनाएं हुई है उसका आ, हुआ है कार्रवाई, और कई अधिकारी कर्मचारी जेल में भी है।
हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं उसकी तार जो है उस विभाग के मंत्रियों से भी जुड़ा हुआ है।
हम्म,
यहाँ जैसे झारखंड में जमीन घोटाले पर कार्रवाई हुई, छत्तीसगढ़ में भी जमीन घोटाला हुआ है, जिस पर मैं स्वयं पीआईएल लगा के न्यायालय गया हूं।
चलिए ठीक है, मैं समझ गया आपकी बात, आपकी बात समझ रहे हैं। आप जांच करना चाहते हैं, जांच के बाद निष्कर्ष में चीजें सामने आएगी। धनंजय जी आप कुछ कहना चाहे? सिर्फ मेरे पास समय कम है, एक लाइन।
तो मेरे कहने का मतलब है कि इस तरह से अगर कार्रवाई होगी तो उसको आ, आप और हम क्या करेंगे?
ठीक है सर, ठीक है सर, समझ गया मैं आपकी बात। धनंजय जी क्या कुछ कहना चाहेंगे? देखिए जांच तो कर रहे हैं आप, आप, आप क्या कुछ करेंगे?
वो तो भाई शासकीय एजेंसी कार्रवाई कर रहा है, वो जांच कर रहा है।
ठीक है सर, ठीक है सर। धनंजय जी कुछ कहना चाह रहे थे आप?
देखिए, मैंने पहले कहा ना कि चरित्र हनन का षड्यंत्र नरेंद्र मोदी की सरकार ने रचा है।
ठीक, ठीक, ठीक,
अभी आप देखें ना, भाजपा के प्रवक्ता चिल्ला चिल्ला कर एक पूर्व मंत्री को अपराधी बता रहे थे।
ठीक,
यही चरित्र हनन है और यही षड्यंत्र भारतीय जनता पार्टी रचती है।
ठीक,
मैं तो कहा
चलिए
जमीन घोटाला
ना,
ठीक है।
उनके नाम से आया था कि नहीं आया था,
अपराधी आपने कैसे बोल
मैं, मैं
ये
दिया? क्या
आखिरी कमेंट, मैं आखिरी
बताइए।
आप न्यायालय है?
कमेंट उचित जी का लेना
क्या
आप जमीन घोटाला
चाहूंगा।
जजमेंट आप देंगे?
उचित जी देखिए,
आया था कि नहीं? आपने
क्या आप क्या
दोनों ही
कैसे उसको रोक कर
जजमेंट देंगे? आपने
पार्टियां एक दूसरे पर
दिया?
अपराधी कैसे बोल दिया?
आरोप लगा रही है।
कांग्रेस की
बीजेपी कहती है कि
आपने
सरकार में
उनके
अपराधी कैसे बोल दिया?
मंत्री के ऊपर जमीन
यही चरित्र
शासनकाल में आप
घोटाला क्या आया था
हनन
हमारे खिलाफ जो है षड्यंत्र
और
और जलती जमीन
रचते हैं और
कांग्रेस की सरकार
घोटाले का,
जो है सरकारी एजेंसियों
में पीएससी घोटाला भी
जलती जमीन
का दुरुपयोग करते हैं।
आया था, क्यों
घोटाला जिन पर आरोप लगा वो
क्या इनका कोई हल है?
आपने उन लोगों के ऊपर
आपके मंत्री सरकार में,
क्योंकि हमने देखा कि कोई बड़ा
कार्रवाई नहीं किए?
जलती में जमीन का आरोप लगा वो आपका सरकार में मंत्री है।
निष्कर्ष निकलता नहीं है, कितने भी छापे पड़ जाए बड़ी चीज सामने आती नहीं है। दोनों ही पार्टियों के नेताओं के खिलाफ कार्रवाई इससे पहले भी हुई है।
नान घोटाला वाले आपके नेता है, क्यों जांच नहीं करते? चिटफंड घोटाले में जो उद्घाटन करने वाले आपके
सर आखिरी कमेंट सर आपसे। उचित जी।
तो आपको पांच साल मिला था, क्यों
नेता है, क्यों जांच नहीं
ठीक है सर, ठीक है
जांच नहीं किए?
करती ईडी? क्या ईडी
सर, ठीक है सर, समय
आप तो बताओ,
की बदम नहीं जाने
खत्म हो गया
क्योंकि
की?
मेरे पास,
आपके पास तथ्य
ईडी में
समय उतना ही था, समय
नहीं है,
दम नहीं है जाने
उतना ही था सर।
हमारे पास तथ्य है, इसलिए हम
का, ईडी
उचित जी
जांच करवा रहे हैं।
में दम नहीं है।
चलिए, उचित जी एक आखिरी कमेंट आपसे लेना चाह रहा हूं कि क्या हल है इसका, क्योंकि दोनों ही एक दूसरे पर आरोप लगाते रहेंगे, जांच तो बिना जांच किए तो कोई निष्कर्ष निकल नहीं सकता, जांच तो करनी पड़ेगी ना सर।
बिल्कुल, देखिए दोनों ही राजनीतिक दलों के अपने अपने मुख्तलिफ मुख्तलिफ बयान आते हैं इस इस चीज़ को लेके कि वो कोई इनोसेंट है कि कौन क्यों गिल्टी है, ये तमाम आरोप प्रत्यारोप तो चलते रहेंगे।
जी
लेकिन सवाल ये है कि तीन करोड़ जनता है जो देख रही है कि भ्रष्टाचार हुआ है और वो ये चाहती है कि इसे किसी भी लॉजिकल एंड तक लिया जाए, किसी पनिशमेंट मिले। पिछले पाँच साल में जो उम्मीद और उम्मीद थी वैसा हुआ नहीं, लेकिन अभी अगर जिन्होंने पाप किए हैं, जिन्होंने भ्रष्टाचार किए हैं, तो उनको उनके सही मुकाम पर पहुंचाए, ये जनता की चॉइस है और ये जनता की इच्छा भी है।
हम्म
तो जनता की मंशा अनुरूप अगर काम होए और वाकई अगर कोई गिल्टी है, ये होता भी है।
ठीक, हम्म
देखिए ईडी ने, सीबीआई ने अपनी इमेज ऐसी बना के रख दी है कि जहां भाजपा का शासन नहीं है वहीं ईडी जाएगी।
हम्म हम्म
तो ईडी, अब तो ईडी की इमेज भी जो है, लोग आम आदमी भी कहने लगे हैं कि आप उस जगह चुनाव आने वाला है या फिर वो गैर भाजपाई होगा।
हम्म
तो ईडी की इमेज और छवि तो खुद इन्होंने बनाई है, इस पर तो किसी की राजनीतिक दलों का कहने की आवश्यकता ही नहीं है।
नहीं ठीक है सर, दोनों ही तरफ से हमने देखा कि सरकारी एजेंसियों के दुरुपयोग का आरोप लगाते रहे। विपक्ष तो हमेशा लगाती है क्योंकि सरकारी एजेंसी है, नाम ही सरकारी है, हम बात कहते हैं तो दूसरी एजेंसी दो विपक्ष है वो लगातार आरोप सरकार पर लगाती है। सवाल सिर्फ ये उठता है कि जांच नहीं होगी तो फिर निष्कर्ष निकलेगा कैसे अगर इस तरह के आरोप लगते हैं, क्योंकि जनता के सामने आप जाते हो और कई तरह के वादे करते हैं। उनमें एक बड़ा वादा है कि भ्रष्टाचार को आपको दूर करना है। उस वादे को निभाने के लिए आपको एजेंसियों का इस्तेमाल तो करना ही पड़ेगा। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस बातचीत के लिए। उचित जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, धनंजय जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, नवीन जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो आ, लगातार हम कह रहे हैं बदला बदला, जी हाँ, आज का ये मुद्दा था। और क्या वाकई छत्तीसगढ़ का बदलापुर बनता जा रहा है? हालांकि अब जांच एजेंसियां कई लोगों को रडार पर लिए हुए, उनकी जांच की जाएगी और तब जाकर समझ में आएगा कि क्या ये राजनीतिक साजिश है या इसमें कुछ सच्चाई भी है, या फिर आने वाला जो लोकसभा चुनाव है उसी को देखते हुए दोनों ही पार्टियां एक दूसरे पर आरोप और पलटवार भी करते हुए दिखाई देंगे। बहरहाल आज का मुद्दा में फिलहाल के लिए इतना ही। बंसल न्यूज पर खबरों का सिलसिला आपको पता ही है, कभी नहीं थमता।